इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा हम हम बात कर रहे हैं इंजस्टिस बाबरी मजचीट पर जो नाइन साथी हुआ है कि इंजस्टिस जो है ये पेचले 2019 में जज्चमंट के साथ हुआ तोड़ा में उसमें पीछे जाना पड़ेगा, इंजस्टिस जो है, 2019 से नहीं हुआ, बहुत पहले से हो रहा है, और अलग लोगों ने किया, तो बाबरी मजिद के साथ जो इंजस्टिस हुआ, मुझे लगता है कि तीन तरीके के कैटेगरी के लोगों ने इसमें सारी इंजस् आप लोगों को ताजुब हुआ कि मुस्लिम कम्यूटि के बारे में क्यूं कह रहा हूं कि मुस्लिम कम्यूटि का बहुत बड़ा रोल है, मैं आगे आपके सामने उस बात पर रखूँगा, तो पहली चीज अगर हम देखेंगे, यह जो 2019 में जो जजज्मेंट आया, यह बार बार लगाता बावरी मस्जिद पर इंजस्टिस किया, अब सबसे पहला केस ले लीजिए, 1949 को जो पहां पर मुर्तियां रखेंगे, हमारे बुक्स में आता है कि जवाला नहरो ने उस वक्ते यूटी के चीप मिनीशर से कहा कि आप उस को सरायो नरी में फेग दो, और चीप मिनीशर ने खा कि मैं फेग ने सकता, तो प्राइम मिनीशर करके आ रहे थे, क्या इंडिया का प्राइम मिनीशर इतना मजबूर था, कि वो सेंटरल फोर्सिस को नहीं बेच सकता था, क्या वो इंटर्वीन नहीं कर सकता था, बस एक आराम से एक रीजन दिया जाता है कि चीफ मिनिस्चर रेडी नहीं थे, इसलिए प्राइम मिनिस्चर नहीं कुछ नहीं था, और प्राइम मिनिस्चर को पता था, सेंट्रल गवर्मेंट को पता था, कि यह एक time bomb है, कभी भी जातर इंडिया के अंदर जो है, issues create हो सकते हैं, आप लोग जानते होंगे, कि इंडिय में जो है, 1947 से लेके 1949 तक यह दो साल जो थे, यह दो साल बहुत ही जादा एक communally ripe एक माहूल था, बहुत जादा communal incidents पूरे इंडिया में, especially जो north west और east में, बहुत सारे communal incidents हो रहे थे, इस तरीके के एक माहूल में, जब आप जानते हैं, कि मुल्क में, धर्न के नाम पर मुल्क का बटवारा हुआ है, उसके बाद ऐसे एक religious issues को जिन्दा रखना कितना dangerous हो सकता है, इस central government को पता था, उसके बावजूद central government में इसमें interfere नहीं किया, intervene नहीं कि एक issue को ऐसे ही बरकरार रखा, दूसरा चीज, वहाँ पर state governments की भी जिम्मेदारी थी, आप वहाँ पर एक मूर् आप निकाल सकते थे, कौन सी बड़ी चीज थी, निकालने के लिए, इस वक्त की जैसा, अभी की जैसे महोर भी नहीं था, और एक चीज हमें याद रखना चाहिए, जो राम मंदिर, आयोध्या issue है, इन 1980s तक national issue नहीं था, ये national issues 1980s के बाद बना, उस वक्त 1949 में सारवर करने सबसे पहले बाद इसको national issues बनाने की कोशिश की थी, नापपूर में जब अपने जो एक हिंदु महासाबा के speech में सबसे पहले सारवर करने, ये मुर्ती रखने के issues को raise किया था, और उस वक्त हिंदु महासाबा के जो activists थे, और उनके जो politicians थे, वो लोग इसको issue बनाया करते ये national issue कभी भी नहीं था, ये सिर्फ एक local issue था, और जैसा आप जानते हैं, मुझसे पहले प्रोफेसर मीना ने भी एक बात कही दी कि जो राम का image जिस तरीके से बनाये गए, हर कोई जानता है कि राम का image था, वो एक North Indian upper caste खुदा के बारे में, God के बारे में एक image था, एक beauty का image था, South India में अलग-अलग लोगों के अलग-अलग उनके खुदा होते थे, तो ये भी 1980s के बाद का symptom पर, तो ये जो justification आज़की secular governments देती हैं, especially Congress देती है कि बड़ा issue हो जाता हूँ, मुर्टियों को निकालने हैं, वो एकदम ही बे-बुनियाद है, वो सिर्फ एक local आयोदिय का issue था, उसको बहुत easily deal कर सकते थे, लेकि नहीं किया गया, नमबर त्री अगर आप देखेंगे, उसके बाद, वापिस मैं आता हूँ, secular governments की एक नाकामी के उपर, 1989 में जब शिला नियास महां पर हुआ, वो शिला नियास को भी करने दिया गया, उस वक्त में एक secular government थी, वो केस के बाद, उन्हें अपने secular credentials को दिकाना ज़रूरी था, अपना एक balancing act बहुत ज़रूरी था, इसलिए हम देखते हैंगे, 1989 में उन्हें शिला नियास की परमिशन भी दी और वहां पर अपने election campaign को आयर गया से शुरू करके, राम राज्या का जो concept है, वो भी राजिव गान की थी, आज तक पता नहीं है कि Armed Forces को किसने order दिया वहां से हटने के लिए, इंडिया के एक Armed Forces जो एक तरफ से पाकिस्तान को face कर रही, एक तरफ से चाइनों को face कर रही है, अलग-अलग internal and external threats को face कर रही है, वो security forces को एक मस्जिद protection करने नहीं हुआ क्या, इसका मतलब क्या है, वो मस्जिद को protect कर सकते थे, लेकिन जान भूच के उन्हें instructions दिया गया था कि मस्जिद की protection ना करे, तो यह point पे हमें याद रखना चाहिए, उसके बाद आप देखिए, 1992 से लेकर 1996 तक इंडिया में एक secular government थी, इंडिया में कोई BJP की government नहीं थी 1996 तक, नरसीमाराओ की government थी, अब नरसीमाराओ की government थी, तो उस government के वक्त नरसीमाराओ बहुत चीज़ कर सकते थे, जिस दिन बाबरी मस्जिद के शहीद हुआ आकर मुलक के सामने एकदम पसी उर्दू में आकर वो speech कर रहे थे कि वापिस तामीर होगी, लेकिन किस चीज़ ने उन्हें रोका, 1995 और 1996 तक Congress की जो Central Government की उसको किसने रोका वहाँ पर वापिस मस्जिद की तामीर करने के लिए, किसी ने ने रोका, यानि स्केटस को रतना उनका एक मकसद था, उसके बाद वापिस हम कहते हैं कि 2004 से लेके 2014 तक वापिस इंडिया के अंदर 10 साल एक Secular Government थी, वो 10 साल Secular Government के दवरान में क Commission के अंदर पूरी तरीके से 48 Extensions के बाद हम देखते हैं कि उसमें पूरी तरीके से कौन-कौन इसके अंदर culprit से उनको उनका नाम लिखा गया, लेकि क्या किया गया, ना तो Parliament में डिसकेशन हुआ, ना तो एक Judicial Action हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, याने commitment ही नहीं था आपका, और थे कि यह बाबरी मजीच इशू को डील करने के वक्त, जड़ RSS के लोग, जड़ संग परिवार इसको एक वेरी एक्स्ट्रीम हिंदूत्वा एंगल से लेके जा रहे थे, उस वक्त, इंदिया में जरूरत थी, the government had to perform something called as very aggressive secularism, there was a need of aggressive secularism, लेकि वो aggressive secularism, लेकि वो aggressive secularism, जो है Hindu votes consolidation कर रही थी, उस वक्त से ये secular parties जो थे, वो secular parties को जरूरत था कि एक तरफ से जब हिंदूत्वा को इतना strongly promote किया जा रहा है, आपको जरूरत था कि आप secularism को strongly promote करें, आपका secularism क्या है, क्या secularism यह है कि आप किसी एक मुसलमानों के इफ्तार पार्टी में के टोपी प जरूरत नहीं है, आप किसी मुसलमानों के प्रोग्राम में एक टोपी पेंचे से secular नहीं होगे, या क्रिशनों के चर्च में जाके candle लगाने से आप secular नहीं होगे, आप secular तब होगे, जनाप secular values को promote करेंगे, aggressively promote करेंगे, जब एक तरीके से बहुत strongly, जब एक हिंदूत्वा, एक ideology को promote किया जा रहा है, तो you cannot play soft Hindu, you have to promote aggressive secularism, वो काम उस वक्ट पे नहीं हुआ, तो ये injustice की जब हम बात कर रहे है, 2019 का injustice आखरी था, 2020 में जो सबको रिया किया गया है, वो आखरी था, उससे पहले ये secular parties के तरफ से बहुत सारे injustice हुए, अब आप देखिए, दूसरी चीज म बारे में भी हम लोग कहते हैं कि justice gogoi ने आकर ऐसा एक फैसला दे दिया, देखिए मुझे तो लगता है कि वो एक final चीज था, final चीज था, उससे पहले अगर आप history देखेंगे, ये जुडी शेरी ने ही सबसे ज़ादा problem create किया था, ये जुडी शेरी ने तो ये problem create किया, आप नहीं निकल सकते हैं, यानि जब government मुर्कियों को नहीं निकल सकती थी तब court को forward आकर order देना चाहिए ताकि मुर्कियों को निकालो, लेकिन court में restraining order दिया, वहाँ पर restraining order दिया, मुर्कियों को निकालने के लिए ने दिया, नमबर दो, वहाँ पर पूजा का order उन्हों पर नमाज हुई थी 22 डिसेंबर 8 पीम नमाज हुई थी वहां पर लेकिन उसके बाद सेकेंड डे से हम देखते हैं 23rd मॉनिंग से वहां पर नमाज को रुख दिया गया बट जो पूजा थी उस पूजा को अलाव किया क्यों आलाव किया आपको पता था इस एक डिस्प्यूट हम देखते हैं उसके बाद जो आया जो 1980s में जिसके बारे में हम कहते हैं कि जब वहां पर M.K.A. पांडे नाम के एक मेजिस्ट्रेट में वहां पर पूरी तरीके से खोल दिया उसके पूजा के लिए और एक केस अल्रेडी 1961 का केस पैंडिंग था जो एक स्टेटस जो लाओ नहीं किया जाएगा ये वो दिन था जब एक्चुली मस्जिद चला गया हम लोग सोचते हैं कि 1992 को डिमॉलिशन जो हुआ उस दिन मस्जिद गया उस दिन नहीं गया 1986 में एमके पांडे का जो एक ओडर आया था जिसमें उसने मस्जिद को खोल दिया था पूजा के ल अलाबद आय कोट में वहां पर उनके पास जज्जमेंट के एक्सपेक्टेशन हम लोग कर रहे थे वो लोग वहां पर लोकल मुहले लेवल का बटवारा कर रहे थे उसके बाद सुप्रीम कोट में गये और सुप्रीम कोट के अंदर भी गट्स नहीं था सही एक फैसला सुन रहा था कि आप mediation करो, who is he to do mediation? इसे लोग हैं को mediation करने वाले हैं? यानि Supreme Court इतना weak था क्या, कि it was afraid to take judgment, afraid to decide something against the majority community, fearing a backlash or fearing some political pressure. इतना डर था क्या Supreme Court का. और आखिरकार जो डर का हम सब लोगं को पता था कि जो डर इन्हें होने वाला है, वही दर हमें आगे जाके मिला, कि 9 November 2019 को judgment दिया गया, मैं हाली में IPS officer से मिला था, एक retired IPS officer से मिला था, उन्हें मुझे बताए कि वो जिम में थे, वो जिम में थे, और जिम में वो TV देख रहे थे, सुबे से hearing सुन रहे थे, और सबसे पहले Supreme Court कहता है कि वहां पर जो वहां पर नमाज हैं पड़ी जाती थी, नंबर वान, फिर Supreme Court का order कहता है कि वहां पर मुर्तियों को जबरदस्ती रखा गया, विच वो जब करिमिनल आक्ट, उसके बाद वापिस वो कहता है कि जो मस्जिद को demolish किया गया, वो एक question, however, आस्ता की बुनियाद पर आप जड़े को रामलाला को दे रहे हैं, यानि हर चीज़ आप मान कर आगे दे रहे हैं, और यह जो एक judgment था, इसके उपर बहुत सारे लोग ने उस वक्वेशन भी किया, और एक चीज़ क्लियर था, we are saying this judgment, बाबरी मज़िद judgment was not written in the Supreme Court, it was written at Nagpur headquarter of the RSS, the Supreme Court judges only recited it, उन्होंने सिर्फ पढ़ा है उसको, उन्होंने उस judgment को लिखा नहीं है, उस judgment को उन्होंने सिर्फ पढ़ा है, वो judgment Nagpur में बनाया गया, तो यह दूसरा category है, जिसने मुसलसल, जुड़ी शेरी ने भी मुसलसल, सिर्फ 2019 में नहीं, बलके 1949 से ही हम देखते हैं, जुड़ी शेरी का attitude बाबरी मज़िद के लिए हमेशा एक negative रहा है, नंबर त्री आता है Muslim community का, अब आप सब लोग सोचते हूंगे कि Muslim community को मैं यहां पर क्यों ठेरा र मस्जिद तो नहीं है न, आंकों के सामने था मस्जिद, सुन रहे थे उसके बारे में, लेकिन Muslim community का रोल क्या था इस मस्जिद को बचानी के लिए, क्या रोल था, कितने Muslim community के अंदर moments हुए, campaigns हुए, जब 1980s के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर, एक fiction को लेकर, एक fiction को लेक इतना बड़ा campaign किया गया था, उस campaign के against में, आप देखेंगे, एक fact को लेकर, Muslim community का क्या campaign था, हर कोई हमोश था, ना तो मस्जिद की protection के लिए कोई थे वहाँ पर, मस्जिद जब demolish हो गई 1992 को, उसके बाद से लेके, बाबरी मस्जिद को याद करने के लिए भी ये community ready नहीं ये community के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग के जो कह रहे थे, भूल जाओ, forget it, forget it करके, उन डेखेंगे को इतना भी नहीं पता कि it is not a matter of masjid, it is not a matter of a physical building, it's a matter of the rights of the minority, whether minorities have equal rights in India, whether the Muslim identity has any value in India or not, ये ये चीज़ था, लेकिन ये चीज़ भी किसी को पढ़ी नहीं कि सब्लों सोच र यहाँ बना लेंगे, वहाँ बना लेंगे, अब मस्जिद चली गई, आब वो लोग काशी पूच रहें, अब वो मतुरा पूच रहें, एक आदमी Thank you है और तीन हजार मस्जिद है और कोई speech में कह रहा है, तीस हजार मस्जिद है, कितने देंगे कितने देंगे तेंगे अगर यह जमीन का मामला होता अगर एक इमारत का मामला होता दे देते ते यूड़ आप गिवन इट समझेंगे इमारत का मामला एक लैंड का मामला कभी भी नहीं था तो जमीन का मामला वो एक मामला था इंडिया के अंदर मुसलमानों को ये पैगाम देना कि you are not our equals आप हमारे बराबर नहीं हो आपकी जगा हमारे बराबरी की नहीं है ये जो आप constitution, constitution कहते रहे तो ये constitution, आपका constitutional rights हम कभी भी एक bullying के साथ ले सकते एक majoritarian bullying करके हम लोग कभी भी आपका constitutional right ले सकते और कुछ नहीं कर सकते आप आप politically आप कुछ नहीं कर सकते legally आप कुछ नहीं कर सकते आप कुछ भी नहीं कर सकते ये बताना था होने और उन्होंने ये 1992 6 December को ये बताया अब Muslim community का जो एक response होना चाहिए था एक social democratic एक response होता है वो कहां था Muslim personal law board की जो legally fight कर रही थी दूसरे कौन से इसे तंजीम जो रास्ते में थे वो तो हमें एक पागल थे popular front वाले के हर साल 6 December को बाबरी मजजिद बाबरी मजजिद कहते रहते थे हर साल हमें पता था कि केस होने वाला है हर साल हमारे मेंबर पर बाबरी मजजिद के postur लगने पर केस हो रहे हर साल हमें पता था मालूम होने के बरवज़च में हम लोग लगा रहे है र साल हमें पता था कि protest करने पर केस होगा फिर भी जाकर हम लोग proٹेश कर रहे थे आने वाले 6 December को हमें पता है 100% के बारे में जिकर हो रहा था हमारी इसी मस्जिदों के अंदर पलस्टीन के बारे में बड़े-बड़े बात होते हैं अलकसा जिरुसलम सुल्तान सलाउदीन बड़े-बड़े बाते होते हैं लेकिन भापरी मस्जिद के बारे में कहां बात हो रहे थे बापरी मस्जिद के बा एक याद को जिन्दा रखना था है वो याद को जिन्दा नहीं रखा गाया तो ये एक major एक problem था मुस्लिम कमुनिटी था और इसलिए मैं कहता हूं कि बाबरी मस्जद के साथ मुस्लिम कमुनिटी ने भी injustice किया है जितना injustice रहं के secular government इस अब दूसरी बाते कहता हूं के लोग कह रहे थे कि बाबरी मजज़ित का किसा खतम हो गया है यह तो स्टार्ट हुआ है यह स्टार्ट हुआ है आप देखिये कितने लोगों पर अभी जो एक इंजस्टीस बाबरी मज़ित एक बिल्डिंग पर हुई थी अब वो का जो एटिट्यूड है वो एटिट्यूड एक मज़ित के तहट क्या तहाद है हम देखते हैं कि जुडिशरी का वो एटिट्यूड इंडिविजूड के तरफ आ रहा है इंपॉसिबल है लोवर कोट में बेल मिलना अगर आप गवर्मन्ट को क्रिटिसाइज करते हो और है बेल इस डरूल यूए पीए सेडिशन पीए मेले मनी लॉंडरिंग एक्ट को इस्तमाल करकर एक एक इंडिविजूड को टार्गेट किया जा रहा है जो लोग एरेस्ट हुए रहे हैं वो कोई भी भार नहीं आ रहा है आप एक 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 जैम्पल आप ले लिजी सिद् कापन और बाकि तीन लोग एक दलित लड़की का जो रेप हुआ था उसको रिपोर्ट करने के लिए वहां पर गये थे और कैंपस प्रेंट के लोग वहां पर एक्टिविस्ट मिलने के लिए गये उनसे उनको एरेस्ट किया गया एक इमैजिनरी केस में एक इमैजिनरी केस इमैजिनरी कास्त वईलन्स इंट अएक ऐसा कास्त वईलन्स जो हुआ ही नहीं बताया जा रहा था कि ये लोग वहां पर जाएंगे कास्ट वाइलन्स करने के लिए अभी हाली में आपने देखा न्यूज लांडरी में एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही बैतरी Means एक सीरीज आया था ऐसीदिक काप नवरी हातरह स्केस को लेके बैतरीन एक सीरीज आया था आप लोगो सीरीज पढ़ेंगा, आपको पता चलेगा ब्रिलियंट स्क्रिप्ट राइटिंग हुआ है यहांपर, यानि Bollywood और Hollywood लेवल का स्क्रिप्ट राइटिंग हुआ है 17 स्केस के अंदर, स्टोरी इसको create किया गया, एक के बाद एक WhatsApp के एक लेके, WhatsApp के एक सिंगल चैट को लेके, सीरीज ऑप चैट ने सिंगल चैट को लेके, एक स्टोरी create किया गया, सिद्धिक काफण जैसा एक आदमी जो एक जर्नलिस्ट है, उसको South Terror का एक Face बनाया गया था राउफ जैसा एक आदमी जो एक सिंगल का जर्नल सेक्रेटरी है, उसको इंटरनाशनल टेरर फंडर उसको बताया गया था, इस तरीके का इसू क्रिया और हर कोई जानता है पॉलिटीकली मोटिवेटेड है वो, हर कोई जानता है political motive, लेकिन क्या हुआ, क्या लोवर कोर्ट उन्हें बेल दे रहा है, नहीं दे रहा है, सिद्धिक कापन की मा बिमार थी, एक जर्नल है, सिद्धिक कापन की मा बिमार थी, उसे बेल लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा उसका बेल के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ा एक बीमारे मा को देखने के लिए उसी चन दिनों का एक बेल मिलाता फिर उसे वापिस जाना पड़ा और वही हाल पर हम देखते हैं कि यही सुप्रीम कोर्ट जो ह क्या दोनों का liberty अलग है क्या कि सिद्धिक अरनब गोसामी को एक अलग आप treatment देंगे और सिद्धिक तापन को एक अलग treatment देंगे दूसरा आप देखे उसी case के अंदर अतीक का आप देखे अतीक और रहमान जो UP का रहने वाला है campus front का national pressurer है अतीक arrested है एक साल से अतीक को severe heart ailment severe heart ailment है अतीक को उसके दिल के अंदर problem है उसको treatment की ज़रूरत है immediate bail चाहिए उसके लिए लेकि life and death का situation है लेकि court ready नहीं है immediate hearing के लिए urgency के लिए court ready नहीं है court के लिए कि जो दूसरे petitions जा रहे है उस petition के साथ add करके उसे लेकर आजाओ यहने कहां पर urgency अर्नब गोस्वामी के लिए आपको urgency है लेकिन अतीक के लिए आपके पास urgency में अतीक मरा तो भी चलेगा जेन के साब लेगे डॉक्टर स्टैंस्वामी का भी रे लीजिए क्या पूचाए जस्टैंस्वामी ने एक स्ट्रॉप पूचा था क्यूंकि पार्किंग इसन के वज़े से पानी ने पी सकते थे स्ट्रॉप भी नहीं दिये उसे जुडिशियरी ने क्या था वो स्ट्रॉप था या एक 47 था क्या पूच रहे थे हूँ इस ट्रॉप पूच रहे थे हूँ ने स्ट्रॉप लेकर कौन सा बड़ा टेरर गाम करेंगे जेल के अंदर हो लिए इस ट्रॉप भी नहीं मिल रहा है उनको मर गये हो और मरने के बाद भी शरम नाम की चीज़ किसे को नहीं है किसी को भी शरम नहीं है हर कोई जस्टिफाई कर रहा है और उसी चीज़ों में आप देखिए जो डिल्ली राइट्स में आप देख लिजए उमर खालिद को शरजल इमान को, गुल्पिशा को या जो नेसी ए एनर प्रोफेस्ट में अंदर है लेकिं युको बेल नहीं होती यह बेल किसको होती है हाई प्रोफाइल लोगों को बेल होती है औरिनरी लोगों को बेल नहीं होती है अगर आप मुसल्माने तो आपको बेल नहीं होगी अगर एक एक एक्टिविस्ट ने आपको बेल नहीं होगी सुधा बरदवाद जैसे लोग ये लोगों को बेल नहीं होती, ये लोग अभी भी अंदर सड रहे हैं, यहांने ये जो इनजस्टीस का जो एक सीरीज बाबरी मस्जिद के साथ शुरू होता, let us not think that it will end with बाबरी मस्जिद, but started with the building, now it's come to individual, हम हर एक लोगों पर आ रहे हैं, य सेमिनार कर रहे हैं, सेमिनार के उपर केस हो सकता है, आज जो मैं बात कर रहा है, दूसरे स्पीकर बात कि इनके बातों के उपर केस ही सुखता है, त्रिपुरा में हमने थे ट्वीट किया, उस पर 102 लोगों पर केस डाला गया, जो वहां पर जाकर मिलने के लिए उन पर केस अंदर त्रिफुरा के लिए प्रेजिदेंट को एक democratic memorandum दिया गया, popular front के लोगों ने democratic memorandum दिया, memorandum में president से demand कर रहे हैं कि take strict action on the police त्रिफुरा के police पर action लेना है independent inquiry बनाना है ऐसे एक democratic memorandum के ओपर 6 लोगों पर case दाला गया है कि why did you submit a memorandum मेमरेंटम सब्मिट क्यों किया, इसलिए आप पर केस हो, तो यह ट्रेंड को आप समझ लीजिए, यह बहुत ही खतरना ट्रेंज हम देख रहे हैं हमारे मुलक के अंदर आ रहा है, और यह जब इतना स्टॉंग ट्रेंड आ रहा था, यह ट्रेंड में जुडिशेरी के तरफ से कीज़ों पर कंट्रॉल चाहिए, इसलिए आप देौć पार्टी बिग brag बना दीया है, इसलिए आप देखिये अर्विन केजरेवाल जाके गोवा में कहता है मैं आपको आयोधिया बेजुँगा दिली में जाके आयोधिया का टेमपल बना रहा है रावल जाके कहता है मैं शिवट वक्त हूँ या कोई जाके हनुमान 40 पड़ रहा है क्या है यह गवर्मेंट का जो इसको बोल रहा है तो आपोजिशन वह डिमालीश हो गया कि आपोजिशन और गवर्मेंट के बीज में आइडियोजी के लिए कोई बड़ा फरक नहीं है वह था बोस्टिंग मैजरिटियनिजम वही तो बोस्ट कर रहे गों और कुछ नहीं कर रहे हैं जिसको कंट्रोल करना है वो ता एकजेक्टिव आप देखिये पूरे एजनसी आज गवर्मेंट के एजनसी स्क्राइट आनटिंग बड़ सुपारी एजनसी बड़ा है इस्तंगल क्या जा रहा है वोई भी anyone who speaks against the government or speak of criticizes the government ED बाहर आ जाती है NIA बाहर आजाती है IT income tax आजाते हैं अब as a popular front हम लोग जानते हैं हमारे घरों पे भी raid हुआ था हमारे offices हमें raid हुआ था income tax हमें कह रहा है कि आपका 12A cancel कर देंगे, ED कह रहा है कि आपको हम लोग आपके ओपर cases डालेंगे हमारे members के जो inquiry हो आता है ED officials members से पूछते है कि BJP को आप क्यों नहीं vote देते हैं आपको BJP से क्या problem है very clear, it is nothing to do with law and order except politically motivated agencies को इस्तेमाल किया जा रहा है politically motivated है सब चीज़े agencies भी चले गए, election commission चला गया, CBI चला गया, सब चले गए अब तीसरा बजा judy sherry अब judy sherry के ओपर कितना pressure है judy sherry को ही पता तो मुझसे पहले प्रोफेसर मीना ने भी एक example बताया थे किस तरीके से वहाँ पर पेगसेस इस्तेमाल करके judy sherry पर pressure डाला गया था, देखे judy sherry के लोग भी इंसान ही होते है एक तरफ लोया है justice lawyer है, जुस्ते तरफ गोगोई है justice गोगोई बनोगे, आपको MP seat मिलेगा justice lawyer बनेगे, mysterious death हो जाएगा अब as an individual आपको भी जो select करना है कि आपको lawyer बनना है या गोगोई बनना है और मुझे नहीं लगता कोई भी lawyer बनने के लिए ready रहेगा हर कोई गोगोई बनने के लिए ready रहेगा तो judiciary के ऊपर control करना ये government का very strong intention है अभी भी मुझसे पहले जो speakers है एक उम्मीर है अभी भी हमें एक उम्मीर दे के judiciary के ऊपर इस government का या fascist forces का complete influence या complete control नहीं है अभी भी India के अंदर judiciary के अंदर बहुत सार ऐसे लोग है जो law and order of justice for constitutional values को अभी मेरी बात को खतम करते हुए कहता हूं के इस situation आ रहा है तो हमारे तरफ से किस तरीके का response होना है हम लोग as popular front of India हमारे बारे में लोग कहते हैं कि very क्या कहते हैं कि आप लोग very aggressive organization से हैं तो हम हम कहते हैं कि we are not aggressive organization yeah but we are a very assertive organization within the muslim community muslim community के अंदर से आने वाली एक very strong assertive organization हम assert करते हैं तोड़े चीज़ों के पर अपने हुकूक अपने rights अपने जो भी जो भी हमें हुकूक और rights है उस चीज़ का हम assert करते हैं हम इतने आसामी से छोड़के गएने के लिए तयार नहीं है और वही चीज़ हम कह रहे हैं बाबरी मजज़िद के सिलसिले में भी हमारे लिए याद रहे हैं कि पलस्तिनियन struggle जो है पलस्तिनियन struggle में अभी जो हाली में आपने देखा होगा वो struggle में अल-कसा जो है उनके लिए एक central symbol है अल-कसा उनके लिए तरीके से, जस तरीके से हम देखते हैं कि पलेस्ट Calling रिजिस्टन्स जो है, जायोनिजम के अगेंस्ट अल-कसा को सिंबल बना रहा है इंडिया के अंदर भी फैसिज्म हिंडुतवः फैसिज्म जो रा-इसस का जो फैसिज्म है इस फैसिज्म कि अगेंस बाबरी मस्जट को हमें सिंबल बनाना पड़ेगा, बाबरी मस्जट should be the symbol of resistance अगेंस हिंदुतो फैसिज़न, ये बहुत बड़ा decision हमें लेना पड़ेगा, और इसके लिए आपको बाबरी मस्जट की याद ताजा रखनी पड़ेगी, remembrance is the first defense, याद रखिये, remembrance is the first defense, यादा सबसे पहला दिफा है, आपको बाबरी मज़िद को याद रखना पड़ेगा, याद में जिन्दा रखना पड़ेगा, इसा मत सोचिए के बाबरी मज़िद क्या होगा, इंशाला, इंशाला, बाबरी मज़िद को पुन हम, इंडिया की इंडियन community, Indian society, Muslims नहीं, entire Indian society मिलकर इंशाला, बाबरी मज़िद की तामिर करेगी, ये जो विश्वास हमारे दिल के अंदर होना चाहिए, आपको लगता है, almost नामुम्किन है, लेकिन आप देखिए, पलेस्टीन एक चोटा सा मुलक है, एक stateless people है, कुछ भी नहीं है, उन पुरा का एक सिंबल है, और वो चाहते हैं कि अलग सा मज़िद वहां पर उसका जो एक standard है, उसका जो एक status है, उस्टेटस मेंटेन रखने करें कि वो सिंबल बनाये हुए, लोग कहते हैं कि इंपॉसिबल, लेकिन किस तरीके से वो लोग अपना जो एक democratic और अपना जो एक people's resistance को लो continue कर रहे हैं, हमें भी यह नहीं सोचना है कि government RSS की है, समझे, पुरी हकुमत RSS की है, क्या बाबरी मज़िद के साथ हो सकता है, आप result के बारे में मच सोची, result के बारे में सोचना हमारा काम नहीं है, हमारा काम है what efforts are we putting, क्या effort हम लोग कर रहे हैं, बाबरी मज़िद की याद, लोगों के अंदर ताजा रखने के लिए हमारे efforts क्या होगें, वो जादा हमारे अंदर important है, उसके लिए हमने क्या क्या है, हमारी next generations को यह याद, यह बाबरी मज़िद क्या थी, क्या क्या injustice होए, किस तरीके से demolish किया गया, किस तरीके से मुल्क को polarize किया गया, किस तरीके से judgment pass करके, पुरा का पुरा नाइंसाथी के ओपर, एक final coffin के ओपर, एक final nail यहां पर डाला गए, यह सारे चीज़े आने वाले नसलों को हमें पहुचानी होगी, और final चीज़ मैं बताता हूं, इसके अंदर ने कि, अगर आप लोग सोचते हैं कि, बाबरी मज़िद के बारे में बात करने से आपको problem होगा, if I speak about बाबरी मज़िद, or I speak about against the hindutra fascism, I'll be in problem, so, आपसे बड़ा वेवकुफ कोई ने होगा, अगर यहाद में इसा सोच रहे तो, क्योंकि no one is safe, anyone who is not with the hindutra forces is in danger today, हर कोई जो उनके साथ नहीं है, danger में है, आप चाहे बड़े से बड़े film star हो, आ आप चाहे बड़े से बड़े आलिम हो, चाहे आप शारुक खान हो, चाहे वो कलीम सिद्धी की हो, कोई भी हो, आप problem में हो, आप उनके साथ नहीं है, तो आप प्राबलम में हो, तो आपके सामदे दो यह option होता है, या तो आप इनके गुलाम बन जाओ, उनके slave बन जाओ, या अगर आप सोचते हैं कि I'll be neutral, I won't say anything, मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा, मैं खामोश रहूँगा, मुझे कुछ प्राबलम ने होगा, यह होने वाली बाते नहीं है, आपका identity problem है, if you are not with Hindu to fascism, you'll be in trouble, आपको problem देंगे, क्योंकि उन्हें अपने politics को जिन्दा रखना है, उ सबसे बड़ा enemy उनको मुसलमानों को दिखाना पड़ेगा, तो मुसलमानों में good Muslim, bad Muslim, moderate Muslim, या फिर religious Muslim, या traditional Muslim, यह कोई matter नहीं करता, कोई matter नहीं करता, आपके birth certificate में आप Muslim हैं करके हैं, आपका नाम कोई Persian या Arabic या Urdu जैसा है, आपको problem होगा, आपको problem होगा, तो यह समझना क मैं कुछ बोलूंगा, तो मुझे problem होगा, यह बहुत बड़ी गलक तेमी है, कल किसी और का घर जान रहा है, आपका घर जलने में देरी नहीं लगेगी, so you have to speak up, आपको बात करना पड़ेगा, आपको सिद्धी के लिए बात करना पड़ेगा, खलीन सिद्धी के लिए बात क करेंगे, तब जाके हमें हमारे परसनल लाइफ में और ऐसा सोसाइटी हमारे अंदर इंसाफ जिन्दा रहेगी, जिस दिन हम लोग दूसरों के लिए इंसाफ के बारे में बात करना बन करेंगे, याद रखे, आपको भी कभी इंसाफ नहीं मिनेगा, मैं इतनी बातों के करेंगे, जिस दिन्दान बातों के बातों के बातों के लिए जिए भी करेंगे, याद रहे टोग जोगता झाज़ाएगी, जिस दिन्दान बातों के सावगे।